प्रिय दर्शकों नमस्कार। आइए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र के न्यू प्लेट मिल विभाग के नई लेजर मार्किंग मशीन का उद्घाटन। Rourkela इस्पात संयंत्र में शिक्षक दिवस समारोह। शिक्षक दिवस समारोह में Rourkela इस्पात संयंत्र एवं बोकारो स्टील प्लांट के निर्देशक प्रभारी श्री अतुनु भौमिक कहते हैं, शिक्षक हमारे भाग्य को संवारने में अविश्वसनीय योगदान देते हैं। और SAIL RSP के नर्स प्रशिक्षण संस्थान में छात्रों ने एसएनएआई के तीसवें द्विवार्षिक सम्मेलन 2023 में परचम लहराया। अब समाचार विस्तार से। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र ने स्टील उद्योग की प्लेट मार्किंग प्रक्रिया में क्रांति लाते हुए अपनी फर्निशिंग लाइन में एक अत्याधुनिक लेजर मार्किंग मशीन का अनावरण किया है। लेजर मार्किंग मशीन का उद्घाटन 5 सितंबर 2023 को Rourkela इस्पात संयंत्र एवं बोकारो स्टील प्लांट के निर्देशक प्रभारी श्री अतुनु भौमिक द्वारा किया गया। इस अवसर पर कार्यपालक निर्देशक वर्क्स श्री एस आर सूर्यवंशी, कार्यपालक निर्देशक परियोजना श्री पी के साहू, कार्यपालक निर्देशक खान श्री आलोक वर्मा और कई मुख्य महाप्रबंधक, वरिष्ठ अधिकारी और बड़ी संख्या में कर्मचारी उपस्थित थे। परंपरागत तौर पर चिलचिलाती धूप, स्केल संचय और धूल जैसे अत्यधिक पर्यावरणीय कारकों के कारण खुले औद्योगिकी क्षेत्रों में लेजर प्रणाली की स्थापना चुनौतीपूर्ण थी। इन बाधाओं को दूर करने के लिए परियोजना के वास्तुकारों ने मशीन को इन कठोर परिस्थितियों से बचाने के लिए कंप्रेस्ड हवा में उपयोग सहित सरल समाधान डिजाइन लागू किए हैं। लेजर आधारित मार्किंग मशीन दादर और नगर हवेली लिमिटेड के एमएस भाव मार्क सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड द्वारा स्थापित भारत में प्लेट मार्किंग में नियोजित होने वाली अपनी तरह की पहली पहल है। विशेषता एनपीएम कर्मी समूह ने कार्यपालक निर्देशक परियोजना और परियोजना सामग्री प्रबंधन की समर्पित टीम के सहयोग से नई सुविधा स्थापित की। यह परियोजना 12 जनवरी 2022 को 2.8 करोड़ की अनुमानित लागत पर शुरू की गई थी और मुख्य महाप्रबंधक एनपीएम और एसपीपी श्री कार्तिकेय बेहरा की देखरेख में निष्पादित की गई। इस विकास के साथ Rourkela इस्पात संयंत्र ने प्लेट मार्किंग, उत्पाद की गुणवत्ता, नवाचार और ग्राहक प्रसन्नता के लिए एक नया बेंचमार्क स्थापित किया है। इस उन्नत मशीन के कार्यान्वयन के साथ RSP की फिनिशिंग लाइन अब उत्पादकता और दक्षता को अनुकूलित करते हुए त्वरित गति से काम करने में सक्षम हो गई है।
SAIL RSP के नगर सेवा शिक्षा यूनिट द्वारा सिविक सेंटर में 5 सितंबर को आयोजित भव्य शिक्षक दिवस समारोह को संबोधित करते हुए राउरकेला इस्पात संयंत्र और बोकारो स्टील प्लांट के निर्देशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक ने कहा, शिक्षक हमारे भाग्य को संवारने में अविश्वसनीय योगदान देते हैं। यह समारोह भारत के दूसरे राष्ट्रपति और महान शिक्षक, राजनेता एवं दूरदर्शी भारत रत्न डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को उनकी जयंती पर उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए आयोजित किया गया। इस अवसर पर श्री भौमिक मुख्य अतिथि थे, जबकि पूर्व प्राचार्य IEMS सेक्टर 20 सुश्री बासंती महांती अतिथि वक्ता थी। कार्यक्रम में कार्यपालक निर्देशक वर्क्स श्री एस आर सूर्यवंशी, कार्यपालक निर्देशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री पी के शतपथी, कार्यपालक निर्देशक परियोजनाएं श्री पी के साहू, कार्यपालक निर्देशक सामग्री प्रबंधन श्री सोमनाथ त्रिपाठी, कार्यपालक निर्देशक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाएं डॉक्टर बी के होता, कार्यपालक निर्देशक खान श्री आलोक वर्मा, मुख्य महाप्रबंधक नगर प्रशासन एवं सीएसआर श्री पी के स्वाई, प्रचार आईवीएम श्री के नायक, प्रचार IEMS सेक्टर 20 सुश्री सुश्रिता दास, RSP के कई अन्य वरिष्ठ अधिकारी और बड़ी संख्या में राउरकेला के शिक्षक और विद्यार्थी उपस्थित थे। मुख्य अतिथि ने अन्य अतिथियों के साथ दीप प्रज्वलित किया और भारत रत्न डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के चित्र पर पुष्पांजलि अर्पित कर समारोह का उद्घाटन किया। अपने संबोधन में श्री भौमिक ने शिक्षकों को नई प्रौद्योगिकियों को अपनाने और अनुकूलित उपयोग करने पर जोर दिया। शिक्षा की प्रक्रिया में सुधार किया जा सके और उन युवाओं के साथ तालमेल बिठाया जा सके जिसके पास विभिन्न आधुनिक गजट हैं और उन्नत प्रणाली से अवगत हैं। उन्होंने कहा, शिक्षकों को युवा दिमाग के नए विचार पैदा करने होंगे और उनके सर्वश्रेष्ठ गुणों को निखारना होगा। श्रीमती महंती ने अपने संबोधन में पिछले कुछ वर्षों में बदलते शिक्षक शिष्य संबंधों के बारे में विस्तार से बताया। उन्होंने ये भी विस्तार से बताया कि कैसे दुनिया भर के शिक्षकों ने कोविड महामारी के दौरान अपने शिक्षण के तरीके को बदल दिया ताकि छात्रों के साथ भौतिक अंतर को कम किया जा सके। गुरु शिष्य संबंधों के बड़े पैमाने पर बदलाव पर संबंधों में संक्षेप में बात करते हुए पूर्व आचार्य ने शिक्षकों और अभिभावकों को वर्तमान चुनौतियों से निपटने के लिए जीवन कौशल युक्तियां प्रदान की। निर्देशक प्रभारी ने देश के भावी नागरिकों को तैयार करने में उनके योगदान के लिए सुश्री बासंती महांती और राउरकेला के विभिन्न स्कूलों के 11 पूर्व शिक्षकों को सम्मानित किया। श्री भौमिक ने राउरकेला के शीर्ष स्थान प्राप्त करने वाले 27 सर्वश्रेष्ठ शैक्षिक प्रदर्शन पुरस्कार भी प्रदान किए। उन्होंने शैक्षिक प्रश्नोत्तरी 2023 जीतने वाले RSP स्कूल के 10 शिक्षकों को भी सम्मानित किया।
कार्यक्रम का प्रारंभ Ispat English medium school sector 20 के विद्यार्थियों के स्वागत गान गुरु वंदना से हुई, जिसने कार्यक्रम का माहौल तैयार किया। IEMS सेक्टर 20 में 10वीं कक्षा का छात्र मास्टर मोहित पंडा ने सभा का स्वागत किया, जबकि इस्पात विद्या मंदिर के मास्टर चिन्मय सामल ने अतिथियों का परिचय दिया। इस्पात विद्या मंदिर की सुश्री अनन्या जेना ने धन्यवाद ज्ञापित किया। IEMS सेक्टर 20 की सुश्री आईसी चौधरी ने कार्यक्रम का संचालन किया। कार्यक्रम का समापन इस्पात इंग्लिश मीडियम स्कूल और इस्पात विद्या मंदिर के विद्यार्थियों के रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम के साथ हुआ। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के इस्पात जनरल अस्पताल द्वारा संचालित नर्स प्रशिक्षण संस्थान के छात्रों ने 2 और 3 सितंबर 2023 को एसयूएम नर्सिंग कॉलेज भुवनेश्वर में आयोजित state student nurses association of India के 30वें द्विवर्षीय सम्मेलन 2023 में सर्वश्रेष्ठ एसएनए यूनिट के लिए चैंपियंस ट्रॉफी जीतकर संस्थान का नाम रोशन किया है। एनटीआई RSP ने छह स्पर्धाओं जैसे भाला फेंक लड़कियां, प्राथमिक चिकित्सा और बुनियादी नर्सिंग प्रक्रिया, बाल चिकित्सा नर्सिंग, प्रसूति नर्सिंग और भारत में एसएन गतिविधियों पर पोस्टर बनाओ प्रतियोगिता तथा सामूहिक लोक नृत्य में प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया। पेंसिल स्केचिंग में छात्र दूसरे स्थान पर रहे, जबकि रंगोली और स्थलीय चिकित्सा प्रतियोगिता में छात्रों को तीसरा पुरस्कार मिला। इन सबके साथ एनटीआई RSP सबसे अधिक पुरस्कार विजेता इकाई रही और इस वर्ष का चैंपियनशिप खिताब अपने नाम कर ली। कार्यपालक निर्देशक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य डॉक्टर बीके होता ने विजेताओं को उनके सराहनीय प्रदर्शन के लिए बधाई दी और सभी से आने वाले दिनों में सकारात्मक प्रतिस्पर्धा की भावना और संस्थान के नाम को बनाए रखने का आग्रह किया। विभिन्न स्पर्धाओं में प्रथम पुरस्कार जीतने वाले छात्र 26 और 27 नवंबर 2023 को हैदराबाद, तेलंगाना में आयोजित होने वाले राष्ट्रीय सम्मेलन में भाग लेंगे। आज के हिंदी समाचार में बस इतना ही। नमस्कार।